हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है कि बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर का फाइनल एग्ज़ाम डेट जारी कर दिया है बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए, और बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर का एग्ज़ाम रूटीन भी जारी कर दिया है बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए। तो इस रूटीन को हम आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझाने वाले हैं। और जो बिहार बोर्ड ने ऑफिशियल रूटीन जारी किया है मैट्रिक और इंटर का, तो उसे आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इसी वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को एकदम शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मैट्रिक और इंटर का प्रैक्टिकल का एग्जाम कब से होगा, और मैट्रिक और इंटर का जो फाइनल एडमिट कार्ड आता है वो कब आएगा, और जो आप लोग फाइनल परीक्षा दीजिएगा उसका रिजल्ट कब आएगा, और कंपार्टमेंट परीक्षा कब से होगा, ये सभी हम आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग एकदम शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। जैसे आपको पता है कि जो इंटर का वार्षिक परीक्षा होने वाला है 2023 में, ये 1 फरवरी 2023 से शुरू होगा और कब तक चलेगा, तो 11 फरवरी 2023 तक चलेगा। और वहीं पे जो मैट्रिक का जो परीक्षा होने वाला है 2023 में, ये कब से शुरू हो रहा है, तो ये 14 फरवरी 2023 से शुरू हो रहा है, और ये कब तक चलेगा, तो ये 22 फरवरी 2023 तक चलेगा। तो चलिए हम आपको क्या करते हैं, अब रूटीन समझाते हैं, और जो ऑफिशियल रूटीन बिहार बोर्ड ने जारी किया है उसी को डाउनलोड करना सिखाते हैं, और उसी रूटीन पे सब चीज़ लिखा गया है बाबू, उसी से हम आपको एकदम सिखाएंगे। तो चलिए उस रूटीन को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो सभी के फ़ोन में होता है गूगल और क्रोम, तो आपको क्या कर लेना है, गूगल या क्रोम ओपन कर लेना है। तो हम यहाँ पे क्रोम ओपन कर लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको एक सर्च बॉक्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एक सर्च बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसमें बस आपको लिखना है ask class. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए एस के और फिर यहाँ पे C L A double S. जैसे हम यहाँ पे लिखे हैं ask class, बिल्कुल आप लोग ऐसे ask class लिख के सर्च कर दीजिएगा, और जैसे ही सर्च कीजिएगा यहाँ पे देखिए ask class लिखा हुआ आ जाएगा। इसी पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा यहाँ पे ये पोस्ट आपको दिखाई देगा। देखिए लिखा गया है मैट्रिक और इंटर रूटीन जारी, यहाँ से डाउनलोड करें। इस पोस्ट पर यानी इस फोटो पे आपको क्लिक करना है। अगर ये फोटो यहाँ पे आपको नहीं मिलता है तो इस वेबसाइट के आपको सबसे नीचे आना है, यहाँ पे एजुकेशन लिखा गया है, इसी में आपको देखना है। तो अभी ये ऊपर है, एक नंबर पे है, बिहार बोर्ड ने जारी किया मैट्रिक और इंटर का टाइम टेबल, यहाँ से डाउनलोड करें मात्र एक क्लिक में। तो यहाँ से भी कर सकते हैं। तो अभी ऊपर दिखाई दे रहा है तो हम इसी फोटो पे क्लिक करेंगे, और जैसे ही क्लिक करेंगे ये खोलने वाला आएगा। तो खोलने वाला आएगा तो इसे आप लोग खोल दीजिएगा, फिर आपको कट करके फिर इसी फोटो पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है, जल्दी से डाउनलोड हो जाएगा। अब देखिए ये पोस्ट ओपन हो चुका है। इस पोस्ट में सभी जानकारी आपको दिया गया है, तो सभी जानकारी को आपको काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे पढ़ लेना है।
और उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए बच्चे पूछते हैं कि सर मैट्रिक में फाइनल एग्जाम में कितना ऑब्जेक्टिव आएगा, तो यहाँ पर हम लिख दिए कि फाइनल बोर्ड परीक्षा 2023 में कितना ऑब्जेक्टिव पूछेगा, कितना आपको बनाना है। तो गणित में 100 ऑब्जेक्टिव को पूछेगा जिसमें से आपको 50 बनाना है, विज्ञान में 80 पूछेगा जिसमें से 40 बनाना है, सामाजिक विज्ञान में 80 पूछेगा 40 बनाना है, अंग्रेजी में 100 पूछेगा 50 बनाना है। इसे आप लोग यहाँ पे एक बार पढ़ लीजिएगा। अगर आपको मैट्रिक और इंटर का यहाँ पे टाइम टेबल जारी करना है तो दो लिंक दिया गया है, किसी भी लिंक पर आप लोग डाउनलोड करके मैट्रिक और इंटर का आप लोग क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये ओपन हो चुका है। अब इसे आपको डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड कैसे कीजिएगा, यहाँ पे डाउनलोड का बटन दिख रहा है, इसी पे बस आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे ये डाउनलोड हो जाएगा। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं, खोल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे खोल लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है, बेहद इंपॉर्टेंट बात है बाबू, आपको यहाँ पे ध्यान से समझना है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना, और ये जारी किया गया है। अब यहाँ पे देखिए नीचे में पहले इंटर का दिया गया है, उसके बाद मैट्रिक का दिया गया है। तो सबसे पहले हम मैट्रिक का समझा देते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे इंटर का यहाँ पे आपको समझाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये मैट्रिक के लिए है, माध्यमिक परीक्षा के लिए। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि माध्यमिक परीक्षा 2023 का मूल प्रवेश पत्र, यानी जो आपका फाइनल एडमिट कार्ड है, यानी जो आपका जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड है, इसके बारे में दिया गया है कि समिति के वेबसाइट पर अपलोड करने एवं शिक्षण संस्थान के प्रधान द्वारा इसे डाउनलोड करने और परीक्षार्थियों को प्राप्त कराने की तिथि कब आपको जारी होगा आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड। तो आपका जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड ये जारी होगा ये आठ एक दो हज़ार तेईस, यानी आठ जनवरी का आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड जारी होगा। और ये कब तक यहाँ पे डाउनलोड आप लोग कर सकते हैं, तो 15 जनवरी तक आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्रायोगिक परीक्षा यहाँ पे दिया गया है कि इसका आयोजन कब होगा, यानी आपका प्रैक्टिकल एग्जाम कब होगा। तो देखिए 19 जनवरी 2023 से लेके 21 जनवरी 2023 तक आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाला है। और इसमें प्रैक्टिकल एग्जाम का एडमिट कार्ड नहीं होता है। बच्चे पूछते हैं कि सर मैट्रिक का भी यहाँ पे जो प्रायोगिक परीक्षा होगा उसका एडमिट कार्ड आएगा, तो नहीं, इसका एडमिट कार्ड नहीं होता है। केवल अब आपको यहाँ पे फाइनल एडमिट कार्ड का आपको इंतजार करना है जो 8 जनवरी को आएगा और आप लोग 15 जनवरी तक डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपका ये क्लियर हो चुका है कि एडमिट कार्ड कब आएगा, आपका परीक्षा कब होगा ये हम आपको बता दिए, और आपका प्रैक्टिकल एग्जाम कब से होगा ये आपको पता चल गया। अब यहाँ पे देखिए अब क्या दिया गया है, मेन यहाँ पे है बाबू आपका ये टाइम टेबल। टाइम टेबल यहाँ पे आपको समझना है कि टाइम टेबल कब आपका किस दिन पड़ेगा। अगर सेकंड शिफ्ट में पड़ा तो कब से कब एग्जाम होगा, फर्स्ट सिटिंग में पड़ा तो कब से कब एग्जाम होगा। तो बिल्कुल इसे आप लोग ध्यान से देखिएगा, ऐसा आपको कोई नहीं समझा पाएगा। तो बिल्कुल आप लोग ध्यान से देख लीजिए। जो आपका बोर्ड परीक्षा 2023 में एग्जाम होगा दसवां का, ये दो पाली में होगा, यानी एक फर्स्ट सिटिंग में होगा और एक सेकंड सिटिंग में होगा, यानी द्वितीय पाली में होगा। और पहले दिन देखिए, पहला आपका परीक्षा 14 तारीख से स्टार्ट हो रहा है और पहले दिन ही गणित पढ़ा है। और गणित का देखिए यहाँ पे सेट कोड कितना दिया गया है, 110 दिया गया है। द्वितीय पाली में 210, द्वितीय पाली में जितना एग्जाम होगा आगे दो लगा होगा और फर्स्ट पाली में जितना एग्जाम होगा उसमें आगे एक लगा होगा। अब यहाँ पे देखिए इसका सेट कोड एक है, इसका 210 ये क्यों है? तो बाबू जो फर्स्ट सीटिंग में एग्जाम होगा इसका क्वेश्चन पेपर अलग आएगा और जो सेकंड पाली में एग्जाम होगा यानी इसका क्वेश्चन पेपर अलग आएगा, इसीलिए दो सेट कोड दिया गया है। और जो फर्स्ट पाली का एग्जाम होगा गणित का, ये कब से होगा बाबू? तो ये साढ़े नौ बजे से स्टार्ट हो जाएगा और बारह पंद्रह तक चलेगा। और सेकंड पाली में यही एग्जाम कब से स्टार्ट होगा? तो एक पैंतालीस में शुरू होगा और पाँच बजे शाम तक चलेगा। विज्ञान का यहाँ पे देख लीजिए पंद्रह तारीख से आपका विज्ञान का स्टार्ट होगा और यहाँ पे इसका सेट कोड एक सौ बारह है। और विज्ञान का यहाँ पे देखिए साढ़े नौ से यहाँ पे स्टार्ट होगा और बारह पंद्रह तक चलेगा। अब बच्चे पूछेंगे कि सर बारह पंद्रह तक ही क्यों चलेगा, इसका तो बारह पैंतालीस तक चल रहा है। तो जो गणित होता है ये सौ नंबर का परीक्षा होता है और जो यहाँ पे विज्ञान होता है ये अस्सी नंबर का परीक्षा होता है, तो इसमें कम समय दिया जाता है। इसी तरीके से इसमें देख लीजिए सेकंड पाली में एग्जाम स्टार्ट होगा आपका एक पैंतालीस में और चलेगा साढ़े चार बजे तक, क्योंकि इसमें समय कम मिलेगा आपको, यहाँ पे अस्सी नंबर का यहाँ पे होता है। उसके बाद देखिए सोलह तारीख को आपका सामाजिक विज्ञान है और सेकंड पाली में भी सामाजिक विज्ञान होगा उसी दिन, और आपको टाइम पता है बिल्कुल आपको विज्ञान का जैसे परीक्षा होगा उतना ही टाइम मिलेगा। फिर यहाँ पे देखिए सत्रह तारीख को आपको अंग्रेजी का परीक्षा होगा और अंग्रेजी के भी परीक्षा में ये सौ नंबर का होता है, तो ये भी आपका बारह पैंतालीस तक चलेगा एग्जाम साढ़े नौ से। और यहाँ पे सेकेंड पाली में भी देखिए कब तक चलेगा, तो पाँच बजे शाम तक चलेगा। अब यहाँ पे देखिए सत्रह के बाद अठारह और उन्नीस आपको यहाँ पे रेस्ट मिला है, छुट्टी मिला है। उसके बाद डायरेक्ट आपका बीस तारीख से एग्जाम होगा और बीस तारीख में आपका मातृभाषा का यहाँ पे परीक्षा होगा, जिसमें हिंदी आएगा, बंगला आएगा, उर्दू आएगा और मैथिली आएगा। सेकंड पाली में भी बिल्कुल सेम रहेगा और ये भी सौ सौ नंबर का होता है, तो बारह पैंतालीस तक आपका एग्जाम होगा साढ़े नौ से और एक पैंतालीस से आपका पांच बजे तक होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे अब यहाँ पे 21 तारीख का एग्जाम होगा और 21 तारीख का जो एग्जाम होगा ये द्वितीय यहाँ पे भारतीय भाषा यानी द्वितीय भाषा है, जिसमें क्या आता है बाबू, एक तो संस्कृत आता है, अरबी आता है, फारसी आता है, भोजपुरी आता है। और सेकंड पाली में भी बिल्कुल सेम आएगा। और यहाँ पे कुछ बच्चों यहाँ पे ऐच्छिक विषय लेते हैं, यानी एक्स्ट्रा में जो विषय लेते हैं उनके लिए एग्जाम है, ज़्यादातर बच्चे एक्स्ट्रा में नहीं लेते हैं, तो जो एक्स्ट्रा लेते हैं उनके लिए है। तो आपको इसमें टेंशन नहीं लेना है कि आपका बाईस तक एग्जाम होगा, आपका इक्कीस तक एग्जाम खत्म हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा वाले बच्चे हैं उनका यहाँ पे बाईस तक चलेगा। तो मैट्रिक वाले बच्चों को समझ में आ गया कि इनका एग्जाम कब कब है। और देखिए वायरल क्वेश्चन अब हम पढ़ाना स्टार्ट करेंगे बाबू, और वायरल क्वेश्चन पेपर दस दस क्वेश्चन पेपर अगर प्रत्येक विषय का करवा देंगे तो ये हमारा गारंटी है हंड्रेड परसेंट पूरा इसी में से आएगा, वायरल क्वेश्चन पेपर में से। तो आज शाम पाँच बजे वायरल क्वेश्चन पेपर होगा, तो आप लोग जरूर पढ़िएगा। अगर आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना है, Class करना है, तो आप लोग हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए, सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ लीजिए, हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ लेंगे। अब यहाँ पे इंटर का बात कर लेते हैं, तो इंटर में देखिए क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए इंटरमीडिएट वार्षिक का यहाँ पे मूल प्रवेश पत्र समिति के वेबसाइट पर अपलोड रहेगा, कब से कब तक प्रधान द्वारा डाउनलोड करने और यहाँ पे प्रत्येक यहाँ पे परीक्षार्थी को प्राप्त करने, ये कब से कब तक होगा, तो ये उन्नीस बारह दो हज़ार बाईस को ये आ जाएगा। और डाउनलोड कब तक होगा, तो एक नौ यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे नौ तारीख एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक ये डाउनलोड होगा।
उसके बाद देखिए यहाँ पे एक और यहाँ पे एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी होगा। तो एडमिट कार्ड देखिए एक और जारी होगा यहाँ पे, ये है, यहाँ पे देखिए ये प्रायोगिक परीक्षा के लिए जो ऊपर वाला है ये किसका है बाबू, यहाँ पे देखिए ये सैद्धांतिक परीक्षा के लिए यानी ये फाइनल परीक्षा के लिए है। तो जो फाइनल परीक्षा के लिए जो एडमिट कार्ड जारी होगा तो ये 16 तारीख को जारी हो जाएगा और 31 तारीख तक बच्चे डाउनलोड करेंगे। और जो प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड, मैट्रिक में प्रैक्टिकल नहीं होता है लेकिन इंटर में प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी होता है। और जो प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी होगा ये उन्नीस बारह दो हज़ार बाईस को यानी दिसंबर में उन्नीस तारीख को जारी हो जाएगा और एक जनवरी यानी यहाँ पे देखिए नौ जनवरी तक बच्चे डाउनलोड करेंगे। तो ये प्रैक्टिकल का हो गया और ये फाइनल का हो गया, आपको पता चल गया। अब देखिए यहाँ पे प्रायोगिक परीक्षा कब से आयोजित होगा इंटरमीडिएट का, तो ये कब से होगा बाबू, तो ये 10 जनवरी से स्टार्ट होगा और 20 जनवरी तक यहाँ पे इंटर का प्रैक्टिकल चलेगा। तो यहाँ पे अब सब यहाँ पे हो गया, आप लोगों को पता चल गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे अब यहाँ पे इसको आपको समझना काफी जरूरी है, थोड़ा सा यहाँ पे हम जूम कर देते हैं ताकि यहाँ पे आपको समझ में आए ये रूटीन। अब देखिए यहाँ पे पहला दिन यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे देखिए एक फरवरी को क्या है आईएससी, आईएससी यानी क्या होता है इंटर के लिए और साइंस के लिए मैथमेटिक्स है। और सेकंड पाली देखिए ये भी दो सेकंड दो पालियों में होगा। प्रथम पाली में यहाँ पे देखिए साढ़े नौ से कितना बजे तक, बारह पैंतालीस और एक पैंतालीस से लेके पांच बजे तक। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक सौ इक्कीस गणित, गणित का पहला सीटिंग में होगा और यहाँ पे आर्ट्स के लिए यहाँ पे हिंदी का एग्जाम होगा। उसके बाद फिर देखिए और होगा आईएस यानी यहाँ पे देखिए जो इंटर में है जो आर्ट्स लिया है उसके लिए यहाँ पे मैथमेटिक्स होगा और यहाँ पे यहाँ पे उसके लिए अब हिंदी होगा। आगे देखिए आईएससी के लिए यहाँ पे दो तारीख को फिजिक्स होगा और आईए के लिए यानी यहाँ पे यहाँ पे आर्ट्स वाले बच्चों के लिए यहाँ पे एनआरबी का परीक्षा होगा। उसके बाद आईएससी यानी यहाँ पे देखिए उसके बाद सेकंड वाले में देख लीजिए आईए यानी आर्ट्स वाले के लिए यहाँ पे क्या होगा, इंग्लिश होगा और जो वोकेशनल सब्जेक्ट है उनके लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंग्लिश का परीक्षा होगा। फिर तीन तारीख को देखिए आईएससी के लिए यानी साइंस के लिए यहाँ पे केमिस्ट्री का एग्जाम होगा और यहाँ पे आर्ट्स के लिए ज्योग्राफी का एग्जाम होगा। उसके बाद देखिए ज़्यादा आपको कुछ नहीं समझना है, यहाँ पे देखिए चार चार तारीख को देखिए चार फरवरी को यहाँ पे आईएससी के लिए इंग्लिश होगा और आई कम जो कॉमर्स लिए हो बाबू उनके लिए यहाँ पे इंग्लिश होगा। उसके बाद आर्ट्स के लिए यहाँ पे हिस्ट्री होगा सेकेंड पाली में और जो वोकेशनल सब्जेक्ट है उनके लिए यहाँ पे होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे छह तारीख के लिए आईएस के लिए यहाँ पे आईएससी के लिए यानी यहाँ पे साइंस के लिए बायोलॉजी का होगा और यहाँ पे आर्ट्स के लिए यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस का होगा और यहाँ पे आईकम के लिए यानी कॉमर्स वाले बच्चों के लिए बिजनेस स्टडी का एग्जाम होगा। सात तारीख को यहाँ पे देखिए क्या होगा, तो सात तारीख को यहाँ पे आईएससी और आईकम के लिए, आईएससी और आईकम के लिए यहाँ पे हिंदी का एग्जाम होगा और आईए यहाँ पे देखिए आईए क्या होता है, आर्ट्स होता है, तो आर्ट्स के लिए यहाँ पे इकोनॉमिक्स का होगा और कॉमर्स का इकोनॉमिक्स का एग्जाम होगा अलग अलग। आगे देखिए यहाँ पे दोनों का क्वेश्चन पेपर अलग होता है। उसके बाद देखिए आठ तारीख को यहाँ पे क्या होगा, आईएससी आईकम और आईए और वोकेशनल यहाँ पे सब्जेक्ट जिनका है तो उनके लिए उर्दू, हिंदी, उर्दू, मैथिली जितने बच्चे लिए हैं उन सभी का यहाँ पे एग्जाम होगा। और सेकंड पाली में आईए के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, यहाँ पे साइकोलॉजी का एग्जाम होगा। उसके बाद देखिए सेकंड पाली में आईकम के लिए क्या होगा, यहाँ पे इसका एग्जाम हो जाएगा, आप लोग यहाँ पे दे लीजिएगा। उसके बाद 9 तारीख को देखिए यहाँ पे आईएससी के लिए जो एग्रीकल्चर से होते हैं उनके लिए होगा। अब यहाँ पे इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद जो साइंस लिए हैं उनके लिए यहाँ पे सेकंड पाली में कंप्यूटर साइंस होगा, मल्टीमीडिया। ज़्यादा यहाँ पे अब कुछ नहीं है, आपका परीक्षा यहाँ पे उतने दिन तक था। यहाँ पे देखिए अब सैटरडे के लिए आईएससी के लिए जो उर्दू लिए हैं, मैथिली लिए हैं उनके लिए होगा, और जो यहाँ पे आईए लिए हैं उनके लिए फिलोसफी का एग्जाम होगा। तो ये आपको समझ में आ गया। अब हम यहाँ पे आपको बताते हैं कि आपका यहाँ पे कब यहाँ पे आपका इंटरमीडिएट का परीक्षा फल आएगा, इंटरमीडिएट और मैट्रिक का। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि इंटरमीडिएट का वार्षिक परीक्षा 2023 का परीक्षा फल प्रकाशित होगा मार्च अप्रैल 2023। तो मार्च के यहाँ पे अंतिम अंतिम सप्ताह में रिजल्ट आता है या अप्रैल के आपका फर्स्ट वीक में क्या हो जाता है, आपका रिजल्ट आ जाता है। तो आपको रिजल्ट डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद देखिए कंपार्टमेंट परीक्षा क्या होता है, तो जो बच्चे मैट्रिक और इंटर में किसी कारणवश फेल हो जाते हैं, हम नहीं चाहेंगे कि कोई भी बच्चा फेल होगा। अगर कोई बच्चा फेल हो जाता है तो उसके लिए मार्च और अप्रैल में जैसे ही रिजल्ट आता है उसके मार्च उसी महीना में क्या होता है, कंपार्टमेंट का एग्जाम हो जाता है। और जो भी बच्चे कम से कम दो बच्चे दो दो विषय में फेल होते हैं उनके लिए फिर से परीक्षा होता है, वो लोग फिर से परीक्षा देते हैं। अगर इन दोनों में पास हो जाते हैं तो उनका रिजल्ट आ जाता है और वो लोग इंटर में एग्जाम लिखो, इंटर में क्या करते हैं, नाम लिखवा लेते हैं। तो ये आपको यहाँ पे पूरा आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि कब कब क्या होगा। तो ये आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो अपने दोस्तों के पास जरूर इसे शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगली Class में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.